और सीधर आपको लिए चलते हैं जो प्रधान मेंच्वी नरींद्र मूदी मन की बात कारिक्रम को प्रसार्थ कर रहे हैं हमारे सामर्थ और समसाधनों की भूमिका बड़ी होती है लेकिन इसके साथ ही हमारी सम्वेदन सिल्टा और एक दूसरे का हाथ ठामने की भावना उतनी ही एहम होती है सर्वजन हिताय की यही भावना भारत की पहचान भी है और भारत की ताकत भी है साथियों बारिस का यही समय ब्रुक्षा रोपण और जल्ल सवरक्षन के लिए भी उतना ही जरूरी होता है आजादी की अमरुत महोसों के दुरवान बने साट जार से ज़्यादा अमरुत सरोवरों में भी रोणक बढ़ गई है अभी पचास हजार से ज़्यादा अमरुत सरोवरों को बनाने का काम चल भी रहा है हमारे देशवासी पूरी जागरुक्ता और जिम्मेदारी के साथ जल्ल सवरक्षन के लिए नए नए प्रहास कर रहे हैं आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं MPK शर्डूर गया था वहां मेरी मुलाकात पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों से हुई थी वहीं पर मेरी उनसे प्रकृति और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी अभी मीजे पता चला है कि पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है यहाँ प्रशासन की मदद से लोगों ने करी सों कुओं को बॉर्टर रिचार्ट सिस्टिम में बदल दिया है बारिस का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमीन के अंदर चला जाता है इससे इलागे में भू जलस्तर भी दिरे दिरे सुधरेगा अब सभी गाउवालों ने पूरे ख्षेत्र के करीब करीब आंट सो कुए को रिचार्ट के लिए उप्योग में लाने का लक्ष बनाया है ऐसी ही एक उत्सावर्दक खबर यूपी से आई है कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक दिन में तीस करोड पैड लगाने का रेकॉर्ड बनाया रहा है इस अभियान के शुरुवात राज्य सरकार ने की उसे पूरा वहां के लोगों ने किया ऐसे प्रयास जन भागीदारी के साथ साथ जन जागरण के भी बड़े उदाहरण है मैं चाहूंगा कि हम सब भी पैड लगाने और पानी बचाने के इन प्रयासों का हिस्सा बने मेरे प्यारे देश भाज्यों इस समय सावन का पवित्र महिना चल रहा है सदास्यु महदेव की साधना आरात्ना के साथ ही सावन हर्याली और खुश्यों से जुड़ा होता है इसलिए सावन का अध्यत्मिक के साथ ही सांस्कृतिक द्रश्टिकोंड से भी बहुत महत्परा है सावन की जूले सावन की महदी सावन के उत्सव यानि सावन का मतलब ही आनन्द और उल्लास होता है साथियों हमारी इस आस्था और इन परंपराओं का एक पक्ष और भी है हमारे ये पर्व और परंपराएं हमें गतिशिल बनाते हैं सावन में सीव आराधना के लिए कितने ही भक्त कावड यात्रा पर निकलते हैं सावन की वज़े से इन दिनों बारा जोत लिंगों में भी खूब स्रद्धालू पहुँच रहे हैं आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि बनारस पहुँचने वाले लोगों की संख्या भी रिकॉर्ड तोड रही है अपकाशी में हर साल दस करोड से भी ज़्यादा परियतक पहुच रहे हैं अयुद्या, मतुरा, उज्जेन जैसे तिर्थों पर आने वाले स्रद्धालू की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है इससे लाखों, गरीबों को रोजगार मिल रहा है उनका जीवन यापन हो रहा है ये सब हमारे सांसकृतिक जन जागरन का परिणाम है इसके दर्सन के लिए अब तो पूरी दुनिया से लोग हमारे तिर्थों में आ रहे हैं मुझे ऐसे ही दो अमेरिकन दोस्तों के बारे में पता चला है जो कैलिफोनिया से यहां अमरनात यात्रा करने आये थे इन विदेशी महमानों ने अमरनात यात्रा से जुड़े स्वामी विवेकानन के अनुभावों के बारे में कहीं सुना था उससे उन्हें इतनी प्रिणा मिली कि खुद भी अमरनात यात्रा करने आ गए यही से भगवान भोले नात का आशिरवाद मानते हैं यही भारत की खास्चियत है कि सब को अपनाता है सब को कुछ न कुछ देता है ऐसी ही एक फ्रेंच मुल्की महिला है सारलोट शोपा बीते दिनों जब मैं फ्रांस गया था तो इन से मेरी मुलाकात हुई थी सारलोट शोपा एक योगा प्रक्टिशनर है योगा टीचर है और उनकी उम्र सो साल से भी ज़्यादा है वो सेंचुरी पार कर चुकी है वो पिछले चालिस साल से योग प्रक्टिश कर रही है वो अपने स्वास्त और सो साल की इस आयू का स्रे योग को ही देती है वो दुनिया में भारत के योग विज्यान और इसकी ताकत का एक प्रमुक चहरा बन गई है इनसे हर किसी को सिखना चाहिए हम न केवल अपनी विरासत को अंगीकार करें बलकि उसे जिम्मेदारी के साथ विश्व के सामने प्रस्तूद भी करें और मुझे खुशी है कि ऐसा ही एक प्रयास इन दिनों उज्जेन में चल रहा है यहां देश भर के अठारा चित्रकार पुरानवपर आधारित आकरसत चित्रकथाएं बना रहे हैं यह चित्र, बुंदी शैली, नातद्वारा शैली, पहाडी शैली और अपभ्रहुश शैली जैसी कई विशिष्ट शैलियों में बनेंगे इन्हें उज्जेन के त्रिवेली संग्राले में प्रदसित किया जाएगा यानि कुछ समय बाद जब आप उज्जेन जाएंगे तो महाकाल महालोग के साथ साथ एक और दिव्यस्थान के आप दर्शन कर सकेंगे साथियों उज्जेन में बन रही इन पेंटिंग्स के बात करते विए मुझे एक और अनोखी पेंटिंग के आद आ गई है ये पेंटिंग्स राजकोट के एक आर्टिस्ट प्रभाद सिंग मोडभाई बरहाड जी ने बनाई थी ये पेंटिंग्स चत्रपती वीर सिवाजे महाराज के जीवन के एक प्रसंग पर आधारित थी आर्टिस्ट प्रभाद बाई ने दर्शाया था कि छत्रपती सिवाजे महाराज राज्या भिशेक के बाद अपनी कुल्देवी तुल्जा माता के दर्शन करने जा रहे थे तो उस समय क्या माहूल था अपनी परंपराओं अपनी धरोहरों को जीवन रखने के लिए हमें उन्हें सहेजना होता है उन्हें जीना होता है उन्हें अगली पीजी को सिखाना होता है मुझे खुशी है कि आज इस दिशा में अनेकों प्रयास हो रहे हैं मेरे प्यारे देश वास्यों कई बार जब हम इकालोजी फ्लोरा फोना बायो डायवर्सिटी जैसे सब्द सुनते हैं तो कुछ लोगों को लगता है कि यह तो स्पेशलाइज सब्जेक्ट है इन से अगर हम बाकई प्रक्रती प्रेम करते हैं तो हम अपने छोटे छोटे प्रयासों से भी बहुत कुछ कर सकते हैं। तमिलनाडु में बाड़ा बल्ली के एक साथी है सुरेश रागवन जी। रागवन जी को पैंटिंग का शोक है आप जानते हैं पैंटिंग कला और काम है लेकिन रागवन जी ने ताय किया कि वह अपनी पैंटिंग्स के जरीए पेड़ पौंधों और जीव जन्तों की जानकारी को समुरक्षित करेंगे वो अलग-अलग फ्लोरा और फोना की पैंटिंग्स बनाकर उनसे जुड़ी जानकारी का डक्युमेंटेशन करते हैं वो अब तक दर्जनों ऐसी चिडियाओं की पशुओं की और शीट्स की पैंटिंग्स बना चुके हैं जो विलुक्त होने की कगार पर है कला के जरिये प्रकृति की सेवा करने का युद्धारन वाकई अध्भूत है मेरे प्यारे देश वास्यों आज मैं आपको एक और दिल्चस्प बात भी बताना चाहता हूं कुछ दिन पहले सोशल मिडिया पर एक अधभूत क्रेज दिखा अमेरिका ने हमें सो से जादा दुरलब और प्राचीन कलाकृतियां वापस लवटाई है इस खबर के सामने आन गर्व का भाव दिखा भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी हैं आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाटा बेश के अलग-अलग शेत्रों से हैं ये टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमा से बनाई हैं इन में से कुट्य ऐसी हैं जो आपको आश्री से भर देगी आप इन्हें देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे इन में ग्यारवी सतादी का एक खुबसुरत सेंड स्टोन स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा इन रुत्य करती हुई एक अपसरा की क इन में सामिल है देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाय तो बाहरवी सतादी की है और तमिल नाडू की वैभव साली संस्कृति से जुड़ी है भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लोटाई गई है ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सतादी की बताई जाती है जिसमें वे दोनों नंदी परासिन है पत्थरों से बनी जैन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई है भगवान छुर्यदेव की दो प्रतिमाय भी आप मन मोह लेंगी है इन में से एक से से बनी है वापस लोटाई गई चीजों में लकड़ी से बना एक पैनल भी है जो समुद्र मन्थन की कथा को सामने लाता है सोलवी सत्रवी सदी के इस पैनल का जुड़ाव दक्षिन भारत से हैं साथियों यहां मैंने तो बहुत कभी नाम लिये हैं जिब की देखे तो यह लिस्ट बहुत लंबी है मैं अमरीकी सरकार का हभार करना चाहूंगा जिनोंने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया है 2016 और 2021 में भी जब मैंने अमेरिका की यातर की थी तब भी कई कलाकुर्तियां भारत को लोटाई गई थी मुझे विश्वास है कि ऐसे प्रयासों से हमारी सांसकुर्तिक धरोहरों की चोरी रोकने को इस बात को लेकर के देश बर में जागरूता बढ़ेगी इससे हमारी सम साचों कर लगाओ भी और गहरा हुगा मेरे प्यारे देश बास्यों देव भूमी उत्राखन की कुछ माताओं और बहनों ने जो पत्र मुझे लिखे हैं वो भावुक कर देने वाले हैं उन्होंने अपने बेटे को अपने भाई को खूब सारा आश्रवात दिया है उन्हों ने कभी कलपना भी नहीं की थी कि हमारी सांसकुर्दिक धरोह रहा भोजपत्र उनकी आजीविका का साधन बन सकता है आप सोच रहे होंगे कि या पूरा माजरा है क्या साथ्यों तो मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना गाटी की महला उन्हें ये वो महल हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोजपत्र पर एक अनूठी कलाकृती भेंट की थी ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभीबूत हो गया आखिर हमारे हां प्राचीन कार्थ से हमारे शास्त्रों ग्रंत इनी भोजपत्रों पर शहज़े जाते रहे हैं मह भारत भी तो इसी भोजपत्र पर लिखा गया था आज देव भूमी की ये महला एं इस भोजपत्र से बेहद ही सुन्दर सुन्दर कलाकृतिया और सम्रती चीन्य बना रही हैं माना गाउं की यात्रा के दोरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहाना की थी मैंने देव भुमी आने वाले परियत्रकों से अपील की थी को यात्रा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदें इसका वहाँ बहुत असर हुआ है आज भोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिरस्यात्री काफी पसंद कर रहे हैं और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं बोज पत्र की प्राचिन विरासत उत्राखन की महलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है मुझे जानकर भी खुशी हुई है कि बोज पत्र से नए-ने प्रोडक्ट बनाने के लिए राज सरकार महलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही है राज सरकार ने भोज पत्र की दुरलब प्रजातियों को समरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है जिन खेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है ये प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्री का भी जर्या बन रहा है मेरे पहरे देश भाच्षियों मन की बात में मुझसे इस बार काफी संख्या में ऐसे पत्र भी मिले हैं जो मन को भूत ही संतोस देते हैं ये चिठी उन मुस्लिम महलाओं ने लिखी है जो हाल ही में हज यात्रा करके आई है उनकी यात्रा कई माईनों में बहुत खास है ये वो मेलाएं हैं जिनों ने हज की यात्रा बिना किसी पूरुस सहयोगी या महरम के बिना पुरी की है और ये संख्या सो पचास नहीं बलकी चार हजार से जादा है या एक बड़ा बडलाव है पहले मुस्लिम मेलाओं को बीना महरम हज करने की इजाज़त नहीं थी मैं मन की बात के माध्यम से सौधी अरब सरकार का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूं बीना महरम हज पर जा रही महिलाओं के लिए है खास तोर पर विमेन कोडिनेटर्स नियुक्ति की गई थी साथियों बीते कुछ वर्सों में हज पॉलिस में जो बड़ाओं किये गए हैं उनकी भरपूर सराना हो रही है हमारी मुस्लिम माताओं और बहनों ने इस बारे में मुझे काफी कुछ लिखा है अब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हज पर जाने का मौका मिल रहा है हज यात्रा से लोटे लोगों ने विशेश कर हमारी माताओं बेहनों ने चिठ्थी लिखकर जो आशिरवात दिया है वो अपने आप में बहुत प्रेज़क है मेरे प्यारे देश्वासियों जम्मु कश्मीर में मुजिकल नाइट्स हो हाई एल्टी टूर में बाइक रेलीज हो चन्रीगड के लोकल क्लब हो और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स गुरुप्स हो यह सुनकर लगता है एंटर्टेन्मेंट की बात हो रही है एडवेंचर की बात हो रही है लेकिन बात कुछ और है यह आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है और यह कॉमन कॉज है ड्रग्स के खिलाब जागरुकता अभ्यान जम्मु कश्मीर के युवाओं को ड्रग्स से बचाने के लिए कई इन्वावेटिव प्रयास देखने को मिले हैं यहां मुजिकल नाइट बाइक रेली जैसे कारकम हो रहे हैं चेन्डिगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए लोकल क्लब्स को इससे जोड़ा गया है वे इन्हें बादा क्लब्स कहते हैं बादा या नहीं विक्टरी अगेंस्ट ड्रग्स एब्यूस पंजाब में कई स्पॉर्ट्स ग्रूप भी बनाए रहे हैं जो फिटनेस पर ध्यान देने और नशा मुक्ति के लिए एवरनेस केम्पेंच चला रहे हैं नशे के खलाप अभियान में युवाओं की बड़ती भाजिदारी बहुत उस्ठा बढ़ाने वारी है ये प्रयास भारत में नशे के खलाप अभियान को बहुत ताकट देते हैं हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है तो उन्हें ड्रक्ट से दूर रखना ही होगा इसी सोच के साथ 15 अगस्त 2020 को नशाम मुक्त भारत अभ्यान के सुर्वाद की गई थी इस अभ्यान से 11 करोड से जादा लोगों को जोड़ा गया है है दो हफ्ते पहले ही भारत ने ड्रक्ट के खि़ाब बहुत बड़ी कारिवाई की है ड्रक्स की करीब डेढ लाक किलो की खेप को जब्त करने के बार उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने दस लाह की किलो ड्रक्स को नस्ट करने कानों का रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत बारा हजार करोड रुपे से भी ज़्यादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूंगा जो नशा मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं प्रशानी बन जाती है ऐसे में यह खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुट होकर इस दिशा में आगे बड़े हैं मेरे प्यारे देश्वासियों जब बात ड्रक्स और युवाद पीडी की हो रही है तो मैं आपको मद्य प्रदेश के इंस्पाइरिंग जर्नी के बारे में भी बताना चाहता हूँ यह इंस्पाइरिंग जर्नी है मिनी ब्राजिल की आप सोच रहे होंगे कि मद्य प्रदेश में मिनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तो प्रिष्ट है MPK शडूर में एक गाउं है विचारपूर विचारपूर को मिनी ब्राजिल कहा जाता है मिनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि यह गाउं आज फुटबॉल के उभरते सितारों का गड़ बन गया है जब कुछ हपते पहले मैं शडूर गया था तो मेरी मुलाकाथ वहां ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश वाज़ों को और खास कर युवा साथियों को जुरूर जानना चाहिए साथियों विचारपूर गाउं के मिनी ब्राजिल बनने की आत्रा दो धाई दसक पहले शुरू हुई थी उस दोरान विचारपूर गाउं अवैद सराप के लिए बदलाम था नशे की गिर्प्त में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रईस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रईस जी के पास समसाधन जाता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी लगन से युवाओं को फुटबॉल सिखाना शुरू किया कुछ साल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाउं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबॉल क्रांती नाम से एक प्रोग्रेम भी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहर दिवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है यह प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के 40 से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं यह फुटबॉल क्रांती अब धीरे धीरे पूरे शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में बारा सो से ज़्यादा फुटबॉल क्लब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबॉल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनिंग दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नश्य के लिए बननाम था वो अब देश की फुटबॉल नरसरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहां राह हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरुरत है तो उन्हें तलाशने की और तराशने की इसके बाद यही युवाओं देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं मेरे प्यारे देश भास क्यों? आजादे के 75 साल पूरे होने के अवसर पर हम सभी पूरे उत्सा से अमरित महोत्सों मना रहे हैं। अमरित महोत्सों के दोरान देश में करीब करीब दो लाग कारकमों का आयोजन किया गया है। ये कारकम एक से बढ़कर एक रंगों से सजे थे, विविदता से भरे थे। इन आयोजनों की एक खुबसूरती ये भी रही कि इन में रिकार्ड संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया। इस दोरान हमारे युवाओं को देश की महान विभूतियों के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला। पहले कुछ महिनों की बात करें तो जन भाज़ीदारी से जुड़े कई दिल्चस्प कारकम देखने को मिले। ऐसा ये कारकम था दिव्यांग लेखकों के लिए। राइटर मिट का आयोजन इसमें रिकॉर्ड संख्या में लोगों की सभवागिता देखी गई। वहीं आंद प्रदेश के तिरुपति में राश्ट्रियस संस्कृत संभिलन का आयोजन हुआ। हम सभी जानते हैं कि हमारे इतिहास में कीलों का फोर्ट का कितना महत्वर रहा है। इसी को दर्साने वाली एक केम्पेंग कीले और कहानिया यानि फोर्ट से जुड़ी कहानिया भी लोगों को खुब पसंद आई। साथियों, आज जब देश में चारों तरब अमरित महत्वर की गुंज है, पंदरा अगस्त पासी हैं, तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरुआत होने जा रही है। शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा। इसके तहएट देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की संुरुती में अनेक कारकम आयूजित होंगे। इन विभूतियों की संुरुती में देश की लाँखो ग्राम पंचायतों में विशेश सिलाल एक भी स्थापित किये जाएगे। इस अभ्यान के तहट देश भर में अम्रित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी। देश के गाउं गाउं से कौने कौने से पचतर सो कलसों में मिट्टी लेकर ये अम्रित कलस यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुँचेगी। ये यात्रा अपने साथ देश की अलग-लग हिस्सों से पउधे लेकर भी आएगी। पचतर सो कलस में आई माटी और पउधों से मिलाकर फिर नेशनल बॉर मेमोरियर के समीत अम्रित वाटिका का निर्मान किया जाएगा। ये अम्रित वाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी। मैंने पिछले साल लाल के लिए से अगले पचीस वर्षों के अम्रित काल के लिए पंच प्राण की बात की थी। मेरी माटी मेरा देश अभ्यान में हिस्सा लेकर हम इन पंच प्राणों को पुरा करने की शपत भी लेंगे। आप सभी देश की पवित्र मिट्टी को हाथ में लेकर शपत लेते हुए अपनी सेलफी को you are.gov.in पर जरूर अप्लोड करें। पिछले वर्षोतंतरता दिवस के अवसर पर हर घर तिरंगा भ्यान के लिए जज़ा पुरा देश एक साथ आया था। वैसे ही हमें इस बार भी फिर से हर गर तिरंगा फैराना है और इस परंप्रा को लगातार आगे बढ़ाना है। इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा। देश की आजादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा। आज़ाजी के मुल्य का एसास होगा इसलिए हर देशवासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए मेरे प्यारे देशवासीों मन की बात में आज बस इतना ही अब कुछी दिनों में हम 15 आगस आज़ाजी का ये महान परव का हिस्सा बनेंगे देश की आज़ाजी के लिए मरमिटने वालों के ओक हमेशा याद रखना है हमें उनके सपनों को सच करने के लिए दिन रात महनत करनी है और मन की बात देश वाच्चों की इसी महनत को उनके सामों ही प्रयासों को सामने लाने का ही एक माध्यम है अगली बार कुछ नए विश् आप से मुलाकात होगी बहुत बहुत धेनवाद नमस्कार